Hi guys, welcome to our channel Pentamedia Technologies once again. मैं आपका होस्ट और डिजिटल दोस्त Danish लेके आ गए एक नई video आप लोगों के लिए, और ये video जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो प्लीज लास्ट तक हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि बहुत मजा आने वाला है video में। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। video स्टार्ट करने से पहले मेरा एक आप लोगों से क्वेश्चन है कि आप में से कितने लोग हैं जो Quora को ऑलरेडी पहले जानते थे और ऐस, कुछ ऐसी टेक्निक्स को यूज कर रहे थे जिससे आपको traffic मिल पा रहा था अपनी वेबसाइट पे? अगर हाँ तो प्लीज कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट करके बताइए कि वो क्या टेक्निक्स है जो आप यूज कर रहे हैं जिसकी वजह से आपको traffic का लेवरेज मिल पा रहा है और दूसरे, दूसरे लोगों को भी उससे थोड़ा असिस्टेंस मिल पाएगा आपकी, आपकी टेक्निक से, आपके, अ, traffic लेने के तरीकों से। तो प्लीज़ अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर कॉमेंट करके बताइए। उसके अलावा क्या प्रॉब्लम्स है जो आप फेस कर रहे हैं इन जनरल Digital Marketing के, अ, सराउंडिंग जो आपको लगता है कि हम आपके लिए सॉर्ट कर सकते हैं, तो प्लीज़ वो भी आप हमको बताइए ताकि it would be easier for you and us कि हम आपके लिए वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। एंड जैसे हम लोग हर video को स्टेप बाय स्टेप आपको समझाते हैं, इस video को भी, इस video को भी हमने स्टेप में तोड़ा है। So let's start with with our step number 1, that is when did Quora founded and who founded it. So Quora was founded in June 2009 by, uh, Charlie Shriver and Adam D'Angelo, और ये दो ऐसे डेवलपर्स थे जिन्होंने Quora को बनाया। और Quora को बनाने के पीछे इनका मोटिव था गूगल जैसा कुछ ऐसा एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहां पे सब कुछ होना चाहिए with just question and answers, nothing else. यहाँ पे कोई वेबसाइट का रेफरेंस नहीं, कुछ भी नहीं। और बेसिकली ये सब question and answers should be asked by users and should be given by users. इसमें Quora का कोई रोल नहीं है। So Quora is basically a UGC platform, user generated content platform, जहां पे यूजर ही क्वेश्चन पूछ रहा है और यूजर ही आंसर कर रहा है। तो that was the motive, whole motive behind Quora and why did Quora founded और Quora को क्यों बनाया गया। सो Quora ने स्टार्टिंग इनिशियली इतना पेस नहीं पकड़ा, उतना traffic नहीं गेन कर पाया, बट अगर मैं आज की बात, तारीख की बात करूं, so Quora is an essential part of your marketing, is an essential part of your SEO, of your digital marketing strategy, क्योंकि Quora आपको traffic लेवरेज करने में बहुत असिस्टेंस करता है और ये सारे डिजिटल मार्केटर्स जानते हैं अराउंड द ग्लोब और उसको बहुत अच्छे तरीके से यूज भी करते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ स्टेप नंबर 2, यानी कि किस तरीके से आप ये अपने, अ, Quora के traffic को लेवरेज कर सकते हैं। तो देखिए, Quora is just another social media platform, जैसे कि फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है, लिंक्डइन है या इंस्टाग्राम है। तो इसके लिए आपको चाहिए क्या? इसके लिए आपको चाहिए एक आपका जीमेल आईडी या कोई भी ईमेल आईडी चलेगा, उसके थ्रू आपको इसको साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपको इसके ऊपर अपने इंटरेस्ट मार्क करने पड़ते हैं। तो Quora आपको बहुत सारे इंटरेस्ट कैटेगरी देता है, उसमें से आपको अपने 10 इंटरेस्ट मिनिमम मार्क करने पड़ते हैं, जिसके बिहाफ पे Quora आपकी इनिशियल टाइमलाइन को सेट करता है, यानी कि question and answers related to that particular interest जो आपने चूज करे ऑन द फर्स्ट पेज। जैसे ही आपने स्टेप 2 पे इंटरेस्ट चूज कर लिया, स्टेप 3 जो Quora का साइन अप का होता है वो ये होता है कि आपको टॉपिक्स चूज करने पड़ते हैं कि वो कौन से टॉपिक्स है जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हैं। टॉपिक्स आप चूज करना चाहें कर भी सकते हैं, नहीं करना चाहें बाद में भी कर सकते हैं, तो that's up to you. But topics choose करने से होता है कि it's, it's kind of groups, जैसा कि हम लोग फेसबुक पे ग्रुप समझते हैं वैसे Quora पे हम इसको टॉपिक्स बोलते हैं। तो जितना भी टाइमलाइन आपके सामने प्रिपेयर होगा वो सब प्रिपेयर होगा quora के टॉपिक्स यानी कि फेसबुक के ग्रुप्स के जैसे, और सारे क्वेश्चन एंड आंसर्स होंगे related to that particular topic जो आपने चूज करा है। So this is a three step process जिसके थ्रू आप quora के ऊपर साइन अप कर सकते हैं और फिर आपका एक टाइमलाइन प्रिपेयर हो जाएगा जिसके ऊपर आपको क्वेश्चन एंड आंसर्स दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए तो बढ़ते हैं स्टेप थ्री की तरफ, और स्टेप थ्री में हमको करना क्या है, हमको सवालों के जवाब देने हैं, यानी try and answer the questions that you are founding. तो होता क्या है quora पे, जैसा मैं आपको फर्स्ट स्टेप पे बताया, it's a question and answer social media platform and it's a UGC platform जहां पे यूजर ही कंटेंट को जनरेट कर रहा है, यूजर ही क्वेश्चंस पूछ रहा है, यूजर ही आंसर कर रहा है। तो क्यों ना हम अपनी एक्सपर्टीज भी लोगों को फ्री में बताएं कि हम क्या कर सकते हैं, उनके लिए किस तरीके से मदद कर सकते हैं। देखिए आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि फ्री में अगर हम लोग हमारी एक्सपर्टीज शेयर कर देंगे, हमारा एक्सपीरियंस शेयर कर देंगे, तो हमारे पास Business लेकर के आएगा कौन, हमारे पास Business के लिए आएगा कौन। तो देखिए ये एक अपॉर्चुनिटी मेकर होता है, this platform is basically an opportunist, और यहाँ पे आपको अपनी अपॉर्चुनिटी बनानी है। तो आप जब लोगों को बताएंगे कि आप किस चीज में एक्सपीरियंस रखते हैं, किस चीज में आपका इंटरेस्ट है, किस चीज में आपका काफी लंबे टाइम का एक्सपीरियंस है, तो लोगों को समझ में आएगा कि अगर इस टॉपिक रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम उनको फेस हो रही है तो वो आपको कॉन्टेक्ट करेंगे। और इसके थ्रू ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि हर इंसान आके आपसे आपका Business जनरेट करके देगा आपको, बट हाँ अगर दस लोग अगर आपके आंसर्स को फॉलो कर रहे हैं तो हो सकता है दो, एक या दो इंसान उसमें से आपको traffic का लेवरेज भी दे और हो सकता है आपको Business का लेवरेज भी दे। सो आप जितने ज्यादा आंसर्स करेंगे related to your experience, related to your interest, वो कुछ भी हो सकता है, it can be anything, क्योंकि Quora is not just about digital marketing. इसमें हर तरीके के क्वेश्चन एंड आंसर्स है, starting from a pin to a plane, हर तरीके के क्वेश्चन आंसर्स आपको इसके ऊपर मिलेंगे। तो आप किस चीज में अपना ज्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, किस चीज में आपका ज्यादा एक्सपीरियंस है, आप प्लीज उसको quora पे ज्यादा से ज्यादा शेयर करने की कोशिश करिए, ताकि लोगों को आपके एक्सपीरियंस के बारे में पता पड़े, आपके इंटरेस्ट के बारे में पता पड़े और वो आपके पास ज्यादा से ज्यादा आए आपके आंसर्स को फॉलो करने के लिए। चलिए चलते हैं स्टेप फोर की तरफ इस video के, जिसके अंदर आपको मिलने वाला है ढेर सारा Free Traffic. क्यों मिलने वाला है? क्योंकि अब आपने अपने क्वेश्चंस के आंसर्स करना स्टार्ट कर दिए हैं, आपके एक्सपीरियंस को शो ऑफ करना स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पे अब लोगों को पता पड़ना स्टार्ट हो गया है कि आप किसी एक पर्टिकुलर चीज में जिसमें आपका एक्सपीरियंस होल्ड करते हैं, वहां पे आप जो भी आंसर्स कर रहे हैं वो उनको रियल लाइफ में प्रॉब्लम, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहा है। तो सॉल्व कर रहा है तो क्यों ना आपको लोग, क्यों नहीं आपको लोग और फॉलो करेंगे, वो बिल्कुल फॉलो करेंगे। इनफैक्ट अगर उसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम उनको उस पर्टिकुलर सेगमेंट में होती है तो भी वो आपके आंसर्स को फॉलो करने की कोशिश करेंगे, आपके क्वेश्चंस को फॉलो, फॉलो करने की कोशिश करेंगे, वो सारी चीजों को फॉलो करने की कोशिश करेंगे जहां पे आप ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, ज्यादा quora के ऊपर एक्टिव हैं। तो वो सारी चीजों के बिहाफ पे लोग, लोगों की जब फॉलोइंग आपके ऊपर बढ़ेगी, उसके बाद होगा क्या, आपको अपने आंसर्स में कोशिश करनी है कि लोगों को लिंक्स दें, बैकलिंक्स दें to your website, to your client's website, to your employer's website, और कोशिश करें कि आप लोगों को पूरा आंसर दें, कंप्लीट आंसर देने की कोशिश करिए, but let's say seventy percent, eighty percent answer देने के बाद ट्वेंटी परसेंट का लेवरेज आप अपनी वेबसाइट पे भी ले सकते हैं। मैं आपको इसका एक बहुत सीधा सा एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल, अगर किसी इंसान को किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक में प्रॉब्लम है और आप अगर उसका आंसर स्टेप बाय स्टेप अगर आप कर सकते हैं और पांच या छह स्टेप का उसका आंसर है, तो क्यों ना चार स्टेप आप quora पे समझा दीजिए और दो स्टेप के लिए आप, आप अपने यूजर को प्लीज कर सकते हैं कि प्लीज आप मेरी वेबसाइट पे आइए और रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप मेरी वेबसाइट पे आइए और यहाँ पे आकर के आपको बचे हुए दो स्टेप्स जो है समझ में आ जाएंगे। देखिए इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होता कि चार यहाँ पे बताऊंगा और दो वेबसाइट पे बताऊंगा, उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड हम लोग इसको नहीं करते हैं, बट कोशिश करिए कि आप वो दो स्टेप्स के लिए ऐसे लूप्स बना दीजिए ताकि यूजर को अगर उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कंप्लीट चाहिए तो उसको आपकी वेबसाइट पे आना ही पड़े और वो आपको बेसिकली एक ट्रैफिक कन्वर्ट करके जाए। और देखिए ये इस तरीके से काम करता है कि एक आएगा तो एक दूसरे को आपके बारे में बताएगा, दूसरा तीसरे को। So it's kind of chaining system जहां पे आपको जो ब्रांडिंग मिल रही है वो quora से तो मिल ही रही है, आपके आंसर से तो मिल ही रही है, people are coming on Quora is founding your answers, but उसके अलावा आपके पास एक चेनिंग सिस्टम भी चालू हो गया है जो आपको रिप्रेजेंट कर रहा है, आप, आपको एज अ ब्रांड रिप्रेजेंट कर रहा है बाहर, और लोग आपके पास आपको नाम, आपके नाम को सर्च करते हुए आ रहे हैं। So that would be feasible for you, that would be good for you to take leverage from Quora, और उस लेवरेज के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, basically you can generate more business later on. So it's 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 a slow and steady process, but जब ये अच्छे से काम करने लग जाएगा तो ये आपको घर बैठे बहुत सारा पैसा दे सकता है। So third fourth step is how to get free traffic. और बात करते हैं हमारे video के लास्ट एंड फाइनल स्टेप की, जो कि है बी कंसिस्टेंट, यानी आप जो भी काम कर रहे हैं इसको रेगुलरली करते रहिए यार, प्लीज छोड़िए मत। ऐसा नहीं कि quora करा, दो बार करा, तीन बार आंसर देने की कोशिश करा, चार बार आंसर देने की कोशिश करा, ट्रैफिक नहीं मिल रहा है, व्यूअर्स नहीं मिल रहे हैं, तो छोड़ दो यार, ये तो बेकार प्लेटफॉर्म है। ऐसा नहीं होता है दोस्तों। देखिए हर चीज के लिए टाइम लगता है, और quora जैसा यूजीसी कंटेंट जहां पे आप नहीं, आपके जैसे बहुत सारे एक्सपीरियंस होल्डर्स एक पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर बैठे हुए हैं जो आंसर कर रहे हैं और डेली बेसिस पे ट्रैफिक का लेवरेज ले रहे हैं। पर ऐसा नहीं है उन्होंने भी आज ही स्टार्ट करा है, हो सकता है कईयों ने बहुत पहले स्टार्ट कर दिया और quora करना, कईयों ने आपके भी बात करना स्टार्ट करा होगा quora। सो जिन, जिन लोगों के पास अच्छी व्यूअरशिप है, जिन लोगों के पास अच्छी ऑडियंस है, जिन लोगों के पास अच्छे फॉलोअर्स हैं, it doesn't mean कि उन्होंने एक दो दिन के अंदर वो अर्न कर लिए। देखिए वायरल चीज is something very different. अगर कोई वायरल आदमी, वायरल कंटेंट क्रिएटर अगर quora पे चला जाएगा तो you can guess उसको अच्छा ट्रैफिक, उसको अच्छा व्यूअरशिप मिलेगा। बट आप जब फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं और आपके पास अभी ऐसा वायरल, वायरल कंटेंट कुछ है नहीं, तो आपको एकदम स्लो एंड स्टडीली लेना पड़ेगा। ऐसा मत सोचिए कि मैं लोगों को क्यों सब कुछ फ्री में दे रहा हूं, मैं क्यों लोगों को सब कुछ बता रहा हूं। Try to make a trap for people. Trap का मतलब आप समझ रहे हैं, चूहादानी जिसको हम लोग बोलते हैं, जहां पे आप इंसान को ट्रैप कर रहे हैं और आप बता रहे हैं कि छह में से चार स्टेप मैं आपको बता चुका हूं, दो स्टेप मैं आपको वेबसाइट पे बताऊंगा, बट ये ट्रैपिंग जो है ये भी आपको फर्स्ट डे से एकदम परफेक्ट नहीं आएगी। When you try to answer, आप जब आंसर देते जाएंगे तो आपको पता पड़ता जाएगा how you can create these traps. और मैं मतलब देखिए, don't take it in wrong sense, trapping का मतलब ये नहीं कि हम लोगों को we are fooling them, हम उनको पागल नहीं बना रहे, बट यस अगर हम उनको फ्री में कुछ चीज दे रहे हैं तो फ्री में we can expect something, और हम उनसे ज्यादा कुछ नहीं, हम उनसे पैसा डिमांड नहीं कर रहे, हम उनसे जस्ट ट्रैफिक डिमांड कर रहे हैं। सो ये ट्रैप ट्रैपिंग हम लोग को काम में आएगी ट्रैफिक जनरेट करने के लिए बैक टू our website, जिसके थ्रू हम लोग, जिसके लिए हम लोग quora को यूज कर रहे हैं, quora को एज अ प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं। और यकीन मानिए बहुत बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, बहुत कंसिस्टेंटली आपको ट्रैफिक देता है। और जितने भी आंसर्स आप कर चुके होंगे ना पास्ट के अंदर, वो ऐसा नहीं डिलीट हो जाएंगे, वो आंसर्स रेगुलरली आपको ट्रैफिक देते जाएंगे। और you never know आपका कौन सा आंसर कब जाके वायरल हो जाए और किस तरीके से वायरल हो जाए। So please make sure to answer people. कोशिश करिए हर दिन दो से तीन आंसर्स रेगुलरली अपडेट करने के लिए। क्वेश्चंस भी आप उसके ऊपर पुटअप कर सकते हैं, जहां पे आप लोग लोगों से कुछ, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, कुछ डाउट है किसी दूसरे सेगमेंट में जो आपका एक्सपीरियंस नहीं है, जिसमें जिसमें आपका सिर्फ इंटरेस्ट है, तो आप भी अपने लेवल पे क्वेश्चंस पुटअप कर सकते हैं। So basically it's a social sharing platform जहाँ पे लोग नॉलेज शेयर कर रहे हैं। It's not just about education, it's not just about business, वहाँ पे हर तरीके की नॉलेज शेयर हो रही है। तो आप quora को लेवरेज कर सकते हैं अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक लेने के लिए बहुत ईजीली। तो आई होप आपको हमारी ये video अच्छी लगी होगी, और अगर आपको video अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको शेयर करिएगा यार, लाइक ज़रूर करिएगा, लाइक तो बनता है यार, लाइक से हमको भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है आगे चल के वीडियोस बनाने के लिए। और शेयर करिए because sharing is caring. और अगर कोई भी डाउट्स है आपके रिलेटेड टू this video, या आपको quora में कुछ और सीखना है, कुछ कुछ ऐसी चीज़ें जो आप करते आ रहे हैं बट नहीं कर पा रहे हैं, तो प्लीज़ कॉमेंट बॉक्स में हमको करके बताइए कॉमेंट के क्या वो प्रॉब्लम है जो आप फेस करें, ताकि हम उसको आपके लिए सॉर्ट कर पाएँ। और प्लीज़ सब्सक्राइब तो बनता है, सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you for watching this video, have a great day.